हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस इनफिनिक्स जी टी ट्वेंटी प्रो फोन में आप लोग बैटरी प्रोब्लेम को कैसे सॉल्ब कर सकते हो अगर आपके पास एक इनफिनिक जी टी ट्वेंटी प्रो फोन है और इस फोन में आपको बैटरी प्रोब्लेम देखने को मिल रहा है अगर आपको बैटरी यह जल्दी जल्दी खतम हो जा रहा है बैटरी बेकाप जो वह कम हो चुका है तो कैसे आप लोग अपने इस फोन में जो बैटेरी से related problems को solve कर सकते होगा इस तो आज के वीडियो में ही बाताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसा ना है वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लीजे तो चलिए का इस वीडियो को start करते सबसे पहले तो आपको जबने फोन को charge में लगा के use नहीं करना है नहीं तो आपको जो बैटेरी है वो खराब हो सकते हैं यह बैटेरी से related problems देखने को मिल सकते उसके बाद आपको उपर से scroll down कर देना है और यह बाद जितने भी option से इन सबको off करके रखने है जब भी आप लोग यूज नहीं करते हो नहीं तो आपको बैटेरी जो है वो जल्दी जल्दी खतम होने लगेगा उसके बाद आपको जाना है अपने phone के settings में settings में जाने के बाद थोरा सा नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेगा गाईस power marathon का तो इस power marathon के option पे click कर दीजे click करने के बाद यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा power boost का उसके बाद नीचे advance settings का option है advance settings पे click करेंगे और battery saver को पे click करके इसको on कर देंगा on करने से आपको जो battery है वो पहले जो मैंने बताया था पावर्वूश्ट का इसको भी आप rocket अभी ज्यादा सेवने लगेगा तो कुछ से कम आप इन्फिनिक्स जी टी ट्वेंटी प्रो फोन में आप लोग बेटरी प्रोब्लेम को सॉल्व कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों को इवीडियो अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए मिलत लेगा लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई